जैशी रिजना फ्रेंड्स आज मैं ब्रत की स्पेशल टेस्टी वर्फी लेकर आई हूँ इसको आप ना केवल ब्रत में बल्कि आप नॉमल देज में भी बना कर खा सकते हैं यह बहुत सिंपल है बनाने में तो आईए मैं इसको जट्पेट बनाना शिरू करती हैं इसे बनाने के लिए मैंने यहां पर 30 ग्राम मखाने लिए हैं इसे मैंने एक कडाई में डाला है और इन मखानों को मैं थोड़ा सा रोस्ट कर लेती हूँ भून लेती हूँ बिना घी के ही मुझे इन मखानों को थोड़ा सा भूनना होता है तो मैं कडाई में इनको चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे ही इनको भून लेती हूँ इस रेसिपी को आप एंड तक देखिएगा और पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा अब ये तो मखाने मैंने भून लिये हैं बिल्कुल भून गया हमारा हलकल का कलर चींच हो गया है मीडियम सिम गैस पे भूना था मैंने गैस को बंद कर दिया और मैंने इन मखानों को एक प्लेट में निकाल लिया अब इन्हें हलका ठड़ा होने देती हूं दुवारा से कड़ाई गैस पे रखती हूं अब मैंने 500 ml दूद लिया है वो इसमें डाल देती हूं ये मैंने मखाने वाली कड़ाई दुवारा से यूज कर लिये और दूद को आम मैं चलाती रहती हो थोड़ा गाडा कर लेती मुझे मेडियम सिम गैस पे दूद को चलाते रहना है इसे छोड़ना नहीं होता नहीं तो इसमें मिलाई पढ़ जाएगी हमें मिलाई पढ़ने नहीं देनी होती है चलाते हूए हमें बस दूद हो थोड़ा गाडा करना होता है अब यह जो मकाने हैं वो भी मेरे ठंडे हो गए है तो मैं इनको मिक्सी के जार में डाल कर पीस लेती हूँ थोड़ा दरदरा रह जाए कोई दिक्कत नहीं है इनको पीस के मैंने इस तरीके से तैयार कर लिया है यह आप देख सकते हैं और अधर मैं अपने दूद को देखते हूँ अभी हमें थोड़ा सा और गाडा करना है अभी थोड़ा पतला रह गया है अब जैसे देख सकते हैं इसको मैं चलाती रहती हूँ अब उसमें मैं डालूँगी शक्कर यह है चार टेवल स्पून शक्कर मैंने लिये वो मैं डाल देती हूँ और शक्कर थोड़ी कम जाद आप अपने पसंद से कर सकती हो और मैं इस भी मिक्स कर लिया है तो फ्रेंट्स मेरी शक्कर भी अब इसमें अच्छे से मिक्स हो गई है और दूद आप देखी सकते हैं काफी गाड़ा हो ही चुका है तो अब जो मैंने मखाने पीस कर रखे थे में गैस को सिम करके वह सारे मखाने इसमें डाल दूंगी और फिर इसे खूब अच्छे से मैं म मखाने और दूज जो है मारा अपस में अच्छे से मिक्स हो गए है तो अब मैं इसमें एक और अच्छी स्पेशल इंग्रिडियन डालेंगी जिससे इस बर्फी का टेस्ट और अच्छा हो जाएगा यह हमारा डेसिकेटिड कोकोनेट जिसे नारियल का बुरादा कहते है चा इतना पकाती हूं और मुझे इतना पकाना होता है कि नह बस्तों कि बिल्वकुल कडाय न चोडने लगे एक जू ठोकीन में जbon लगे 2-2 जो ठोका कडाय न चोड़ने लगे तो मैं इसको चलाती रहती हूं यह देक अच्छी तो जैसे कोखो गया है जैसे काडाई भी आ छोड़ने लगया मैं एक प्लेट में एक गी से डेस लिए लगा उप जिसमें भी जमाना चाहाएं उसे पहले से ग्रीस कले और इस मिशणर को ले जाकर मैं इस पर डाल देती हूं जैसे भी शेप आपको देनी है इसको सेट करने के लिए इसको रख देती हूँ अच्छे से पहले इसको भी सेट कर ली है अब मैं इसके ऊपर थोड़े से डेकोरेशन के लिए ड्राइफ्रूट्स डाल देती हूँ अब मैं इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के जब तक अच्छे सेट ना हो जाए इसके हमें छोड़ना होता है पहले मैं इस पैटूला से ही थोड़ा सा प्रेस कर दूँगी ताकि ड्राइफ्रूट्स इसमें तोड़े अच्छे और से सेट हो जाए अब मैं इसे ढखका या फिर ऐसे ही नॉर्मली साइट से सेट होने के लिए रख देती हूँ अपने आभी थोड़ी देर में ये बिल्कुल ठंडी हो जाती है और एकदम सेट हो जाती है बर्फी बनके तयार हो गई है अब मैं इसको पीसेज में कट करती हूँ और देखिए हमारी ये सॉफ्ट मुलाया मखाने की बर्फी और ये स्पेशल बर्फी इसलिए भी है क्योंकि आप इसको नॉर्मल डे टो डे यूज में तो बना ही सकते हैं साथ की साथ अगर आपका ब्रत में कुछ मीठा खाने का म तो आप इसको ब्रत में भी बना सकते हैं और देखिए मेरी बर्फी जो है वो बिलकुल बनकर तयार हो चुकी है अब मैं बाकी सारे पीसेज भी भार निकाल लेती हूँ एक एक करके और ये मेरी बर्फी हो गई है तयार मैं सारे पीसेज निकाल के इस बर्फी को गरूंगी सर्फ मुझे उमीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आई होगी कैसी लगी मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा जाते जाते बस आप वीडियो को लाइक करिएगा और अ कर सकते हैं